हलो फ्रेंड्स and welcome back to my channel बिंगॉली फामिली इन यूए जहां मैं बात करती हूँ यूए और ट्रावल से रिलेटेट छोटी बड़ी खबरों की तो दोस्तो आज के इस वीडियो पे बात करेंगे यूए वर्क वीजा से रिलेटेट एक बहुत अच्छी अपडेट सामने आ रही है आप सब के साथ इस वीडियो के तो शेयर करूंगी आप सब से रिक्वेस्टर वीडियो को एंटर के देखेगा ताकि पूर अपडेट आप बहुत शौटन किया जा रहा है लेंदी प्रोसस को शौटन करने की कोशिश की जारी है यूए वर्क वीजा से रिलेटेट अभी तक क्या होता था कि सारे चीजों के डिपार्टमेंट से अलग अलग होते थे ठीक है इसमें इमिग्रेशन होता था मोरे होता था मेडिकल के ल लेकर एमिरेटस आइडी आने तक का लेकिन अब इसको एक साथ किया गया है इसलिए इसको बोला जा रहा है वर्क बंडल यानि कि वर्क वीजा जो है वो एक साथ किया जा रहा है तो कुछ दिन पहले ही मैंने आप सब को अपडेट किया था कि 5 दिन में ही आपका जो है नहीं हुआ है लेकिन दुबई में ऐसे work वीज़ा जो है एकशेप्ट होने शुरू हो चुके हैं और इसाट। नहीं है और फाल 100 टाइज में अदर आपका वर्क बीजा लग जायगा में लाग लेकिन इससे पहले आपको अपने आपको अनगा फोन पे ही आप आपका Emirates ID मिल जाएगा जो कि scannable रहेगा यानि कि आपका Emirates ID कोई भी scan कर सकता है अलग से physical Emirates ID की कोई भी ज़रुत नहीं होगी आप digitally अपना Emirates ID कहीं पर भी show कर सकते हैं और उसको scan कराने से आपकी जितने भी details है वो सामने आ जाएंगे और बाद में आपको by post जो है वो physical Emirates ID आपको मिल जाएगा तो सोची जो 30-35 दिन का काम है वो अब 5 दिन में हो रहा है कितना fast काम है और already शुरू हो चुका है अच्छे इसके fees के बारे में बता देते हैं कि इसकी जो fees है government fees हो है वो normal work visa से अलग है या same है तो देखिए work visa का जो price है वो same ही है ऐसा कुछ अलग से इस लगी है तो company पूरा आपका visa का खर्चा उठाती है तो यह अगर company यहाँ पर apply करती है तो भी company ही आपका जो visa का खर्चा है work visa का खर्चा वो company ही देगी नहीं आपको देना होगा service charges को ज़्यादा है और जैसे normal में service charges थोड़े कम होते हैं लेकिन अगर आप work bundle के थ्रू work visa apply होता है तो service charges जो है वो थोड़े से ज़्यादा है पर ऐसा नहीं है कि 1000 दिरम का फरक है बहुत कम का फरक है तो company को भी burden नहीं होगा इससे company अगर urgently किसी का work visa लगाना चाहती है तो company अर्जिंट में भी उसका work visa लगा सकती है और जल्दी लगा सकती है तो गाइस आई होप यह वीडियो आप सबके लिए helpful रही होगी मिलते नेक्स वीडियो में एक नहीं update के साथ तब तक के लिए good bye and take care